नमस्कार दोस्तों, मैं Vinita Sinha एक बार फिर अपने चैनल के माध्यम से आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करती हूँ। दोस्तों चलिए आज फिर हम बात करेंगे Tarot card reading की। आज मैं आप सबों के सवालों के साथ ही मैं आई हूँ, क्योंकि आप सबके छोटे-छोटे बहुत सारे सवाल होते हैं जो मुझसे आप सब पूछते हैं। वैसे तो मैं बहुत सारी बातें आप सबको बता दी हूँ, लेकिन फिर भी आप सबके बहुत सारे सवाल हैं Tarot reading में आने वाली छोटी-छोटी प्रॉब्लम के विषय में। तो चलिए हम उस विषय पे बात करते हैं। दोस्तों, आप सब ये तो बहुत अच्छी तरीके से जान गए हैं कि Tarot reading क्या है, कैसे है, कौन सी विद्या है। मैं इस बात को हर बार ही मैं रिपीट करती हूँ। आज मैं दोबारा से मैं कई सारे आपके सवालों का जवाब मैं यहाँ पे आप सबको दूंगी। सबसे पहली समस्या ये है आप लोगों की, मैं जहाँ तक समझ पाई हूँ कि आप सब हर कार्ड को याद करने की कोशिश करते हैं। आप उसे याद ना करें, रटे नहीं। रटने से आप बहुत अच्छे Tarot Reader आप नहीं बन पाएंगे, टैरो एक्सपर्ट आप नहीं बन पाएंगे। आप कार्ड को समझें, कार्ड के मीनिंग को जानें, कार्ड की सिंबोलॉजी क्या कहती है, कार्ड के कलर कैसे हैं, ब्राइट कलर हैं, डल कलर हैं, कौन से कलर हैं, क्योंकि ये मैं बतला चुकी हूँ कि हर कलर कुछ कहता है, हर एलिमेंट्स के अपने अपने गुण अवगुण हैं। जो नौ ग्रह की मैं डिटेल आप सबको मैं बताई हूँ, ये भी पता है कि हर ग्रह की अपनी अपनी खासियत है। तो आप सब कार्ड को रटने की बिल्कुल ही कोशिश नहीं करें कि कार्ड को आप बिल्कुल रट जाएं कि इस कार्ड का ये मीनिंग है, ये मीनिंग। आप समझे, जाने। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ कि कार्ड को आप कैसे कैसे सीक्वेंस में पढ़ेंगे। आपको सीक्वेंस में एक बार कार्ड को नहीं पढ़ना है दोस्तों, आप एक एक कार्ड को बहुत पेशेंस के साथ और ध्यान से आपको जानने की, समझने की और पढ़ने की ज़रूरत है। मैं बहुत सारी बातें मैं आप सबको यहाँ पे इस चैनल के माध्यम से मैं बता चुकी हूँ, उसके बावजूद भी आप सबके हर बार एक ही सवाल होते हैं। तो अगर आप नए हो तो आप ऐसा ना करें कि आप एक साथ थ्री कार्ड्स आप सीक्वेंस में पढ़ने लग जाएं, फाइव कार्ड की आप स्प्रेड कर लें और आप पढ़ने लग जाएं, इसलिए आपको ऐसी समस्याएं आपको होती है। तीसरी बात, कार्ड को आप अनुमान लगाएं।
अनुमान लगाने के लिए आपको अपने इंट्यूशन पे ध्यान देना है, अपने इंट्यूटिव पावर को आपको बढ़ाना है, देखना है। इसके लिए भी आपको थोड़े से ध्यान करने की ज़रूरत है। कार्ड के साथ आप ज़्यादा से ज़्यादा अपना समय दें, हर एक कार्ड के साथ आप प्रैक्टिस करें। ये नहीं है कि आपने पंद्रह दिन Tarot card रीडिंग आपने सीख ली और आप एक टैरो एक्सपर्ट बन जाएंगे। क्योंकि मैं इसलिए यहाँ पे ये बात कह रही हूँ क्योंकि कुछ लोग ये सवाल मेरे से करते हैं कि मैडम मैं पंद्रह दिन में Tarot card में सीख लूँगी या सीख लूँगा तो क्या मैं इसके बाद में प्रोफेशनल Tarot card रीडर में बन जाऊँगा? आप खुद बताओ, क्या पंद्रह दिन सीखने के बाद आप बिल्कुल एकदम एक्सपर्ट हो सकते हो? किसी भी काम की जब हम शुरुआत करते हैं तो क्या हम किसी चीज़ को पाँच दिन सीखने के बाद, दस दिन सीखने के बाद क्या हम एक्सपर्ट हो जाते हैं? नहीं ना। उसी प्रकार यहाँ पर भी है। ये हम शुरू से जान रहे हैं कि टैरो क्या है, हम इससे भविष्य को जानते हैं, पास्ट को देखते हैं, प्रेजेंट को देखते हैं, फ्यूचर को प्रिडिक्ट करते हैं, हर एक सजेशन के लिए हम यहाँ पे लाते हैं। तो हमें ज़रूरत यहाँ पे क्या है, बहुत ज़्यादा हमें अपने इंट्यूशन का इस्तेमाल करना है, हमें बहुत ज़्यादा अभ्यास करने की ज़रूरत है। आप सब अभ्यास नहीं करते हैं, बस आपको ये लगता है कि मैं पंद्रह दिन में Tarot card रीडिंग में सीख ली और मैं टैरो एक्सपर्ट बन जाऊंगी, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मैं ये नहीं कहती कि आप मेरे पास ही सीखें, आप कहीं भी सीखें, लेकिन आप बिल्कुल सीखें, किसी गाइडेंस की ज़रूरत तो है। ऐसा नहीं है कि हम आप यहाँ पे चैनल पे पाँच मिनट दस मिनट की वीडियो देख करके आप बिल्कुल ही टैरो एक्सपर्ट बन जाएंगे। इसलिए आप अपने मन में ऐसी हड़बड़ाहट बिल्कुल भी ना लाएं कि मैं ये सीख ली, ये सीख ली, मैं टैरो एक्सपर्ट हो गई, मैं किसी और की काउंसलिंग में करने लग जाऊं। आप ऐसा बिल्कुल भी नहीं करेंगे, क्योंकि ये अधूरा ज्ञान जो है ये बहुत ही खतरनाक होता है, क्योंकि अक्सर लोग ऐसा करते हैं। तो आप सब ऐसा बिल्कुल भी नहीं करेंगे। तीसरी बात कि आप सब ये सवाल करते हैं कि आप कार्ड के उल्टे के भी आप मीनिंग बतलाओ। मैं आपसे पूछती हूँ कि अगर आपने 78 कार्ड्स को बहुत अच्छे तरीके से आपने जाना, समझा, उसकी प्रैक्टिस की है, तो क्या आपको उल्टे कार्ड के मीनिंग को समझने में कहीं कोई परेशानी होगी? नहीं होगी। लेकिन आप सब अक्सर कहते हैं कि मैडम आप रिवर्स कार्ड भी बताओ, आप रिवर्स कार्ड भी बताओ। आप पहले एक एक कार्ड को बहुत बारीकियों के साथ में आप जानें, मैं बार बार कह रही हूँ, और अपना वक्त आप बिल्कुल आठ घंटे नहीं लगाएंगे प्रैक्टिस पे, लेकिन अगर आप एक Tarot card एक्सपर्ट बनना चाहते हैं तो आप इसके साथ एटलीस्ट एक घंटे, डेढ़ घंटे, दो घंटे का टाइम आप ज़रूर दें और एक एक कार्ड को आप जानें, बहुत अच्छे तरीके से आप जानें, तभी आप एक्सपर्ट बन पाएंगे। और एक सवाल और कि लोग मेरे से ये किए कि मैडम आप कुछ ऐसे कार्ड बता दो जिससे मैं कैरियर के लिए मैं बता सकूँ, आप ऐसे कार्ड, कुछ कार्ड आप बता दो जिससे मैं ये बता सकूँ किसी को कि आप कौन से कैरियर में जाओगे, कौन से प्रोफेशन में आप जाओगे। अगर मैं आपको कार्ड बता भी दूँ तो क्या वो आपके लिए कारगर होगा? नहीं होगा। क्योंकि जब हम रीडिंग करते हैं तो ये आपको पता है कि हम सारी सिचुएशन को देखते हैं, हम पास्ट को भी देखते हैं, प्रेजेंट को देखते हैं, हम फ्यूचर को देखते हैं, सारी सिचुएशन को देखते हुए। मैं इससे पहले के वीडियो में भी आप सबको बत-, बताई हूँ कि हमें सारी स्थिति परिस्थिति को देखते हुए तब हम किसी को कोई सजेशन देंगे। तो आप बताओ कि अगर मैं आपको कार्ड दे दूं तो क्या आप एक्सपर्ट हो जाओगे? नहीं हो जाओगे। आपको एक्सपर्ट बनने के लिए क्या करना है, आपको समय देना है, आपको सीखना है पेशेंस के साथ में। क्योंकि अक्सर लोगों का ये सवाल है कि मैं पंद्रह दिन की मैं ट्रेनिंग कर लूं या मैं यूट्यूब से मैं सीख लूं, क्या मैं किसी और को सिखाने लग जाऊंगी, क्या मैं इससे अर्न कर लूंगी। मैं बार-बार कहती हूं कि आप अर्न कर सकते हैं, आप इसको अपना व्यवसाय बना सकते हैं, आप अपना कैरियर बना सकते हैं, लेकिन उसके लिए क्या करना है, आपको समय देना है, आपको सीखना है। किसी भी चीज़ को अगर हमें बिल्कुल एक्सपर्ट बनना है तो हम बारीकियों के साथ में उसे सीखेंगे, तभी तो हम एक्सपर्ट बन पाते हैं। हम ऐसे एक्सपर्ट नहीं बन जाएंगे। मैं आपको कितना भी यहाँ पे मैं कार्ड बता दूं तो उससे आप एक्सपर्ट नहीं बनेंगे। एक्सपर्ट कैसे बनेंगे? खुद के नॉलेज से, खुद के अभ्यास से आप बनेंगे। इसलिए आप इस तरह के सवाल बिल्कुल भी ना करें और पेशेंस के साथ में आप Tarot card reading को सीखें, जानें, समझें। क्योंकि मैं कितनी बार आप सबको मैं बोली हूँ कि ये केवल कार्ड, ये ताश के पत्ते, ये केवल अठहत्तर कार्ड्स, ये ताश के पत्ते नहीं है। ये अठहत्तर कार्ड्स जो हैं हमारे पास्ट, प्रेजेंट, फ्यूचर को ही प्रेडिक्ट करता है, सजेशन देता है, हर स्थिति परिस्थिति में ये हमें गाइड करता है। तो हमें क्या ज़रूरत है, बहुत बारीकियों से इसको जानने की। हर कार्ड की मीनिंग हर सिचुएशन के साथ में बदल जाती है। अब आप मुझे बताओ, अगर मैं जैसे एग्जाम्पल ले रही हूँ, अगर मैं सेवेंथ नंबर का कार्ड मेजर अरकाना के कार्ड लेती हूँ, द चैरियट का कार्ड, चैरियट का कार्ड किसी के लव एंड रिलेशन के लिए भी आता है, किसी के कैरियर के लिए भी है, किसी के बिजनेस के लिए भी है, किसी के डिले के लिए भी है। तो एक बात बताओ, मैं अगर मैं एक कार्ड से मैं कह दूं तो क्या आप उससे हो जाएगा? तो हमें क्या करना है, अगर मैं किसी के लिए लव रीडिंग कर रही हूँ और उस बीच में अगर द चैरियट का कार्ड आया है, हीरोफेंट का कार्ड आया है, तो उस सिचुएशन में क्या है, वो मीनिंग कुछ और है। लेकिन दूसरे सवाल में अगर मान लो किसी के जॉब के लिए वो कार्ड आया है तो वहाँ पे वो कार्ड हमें कुछ और कह रहा है। प्लस हम आगे के कार्ड, पीछे के कार्ड, उसके और सिचुएशन के हम लगा करके कार्ड को देखते हैं, फिर हम किसी को गाइडेंस करते हैं। तो आप सब ऐसा बिल्कुल भी नहीं करेंगे कि मैं आपको कुछ कार्ड बता दूं कि आप कैरियर के लिए किसी को ये बता दोगे, आप किसी को वो बता दोगे। जैसे अभी कई दिन पहले किसी ने मेरे से सवाल किया कि मैडम आप मुझे थोड़े से कार्ड दे दो, वीडियो दे दो, मैं बेसिक जानती हूँ तो मैं स्प्रेड सीख जाऊँगी। क्या मेरे वीडियो दो चार देने से आप एकदम एक्सपर्ट हो जाओगे? नहीं, आपको सीखना पड़ेगा। अगर आप प्रोफेशनल बनना चाहते हो, अगर आप एक्सपर्ट बनना चाहते हो तो आपको समय देना पड़ेगा। और ऐसा नहीं है कि आप पंद्रह दिन सीख करके किसी और को आप गलत सलत आप सजेशन देने लग जाओ, ये बहुत ज़्यादा खतरनाक है। तो आप ऐसा नहीं करेंगे, एक एक चीज़ को बारीकी से समझेंगे। आप बताओ, मैं यहाँ पर सारी बातों को बताई हूँ कि जैसे हम एस्ट्रोलॉजी में, हम ज्योतिषी में भविष्य कथन के लिए हम फाइव एलिमेंट्स की बात करते हैं, बारह भावों की बात करते हैं, हम नौ ग्रह की बात करते हैं, हम बारह राशियों की बात करते हैं। क्या हम Tarot Reading में इसकी बात नहीं करते हैं? यहाँ पर भी हम फाइव एलिमेंट्स को जानते हैं। फाइव एलिमेंट्स जो हैं, फाइव एलिमेंट्स, हर एलिमेंट्स के अपने अपनी क्वालिटीज़ है। तो हमें उन चीज़ों को भी देखना है कि कौन से एलिमेंट्स के कार्ड आए हैं, कौन कौन से एलिमेंट्स के कार्ड की कॉम्बिनेशन बन रही है, उसके अनुसार हमें देखते हुए किसी को सजेशन देना है। हर कार्ड के अपने अपने कलर हैं। कोई कार्ड बहुत ज़्यादा ब्राइट है, कोई कार्ड बिल्कुल डल है। जैसे डल वाली की बात मैं यहाँ पे एक एग्जांपल देके मैं समझाती हूँ। मैं मेजर अरकाना के नौ नंबर के कार्ड को आप देखें, मेजर अरकाना के नौ नंबर के कार्ड आप सबको याद है, the hermit का कार्ड है। नौ नंबर ग्रहों में किसका है? मंगल का है। मंगल की क्वालिटीज क्या है? साहस, स्ट्रेंथ, लीडरशिप क्वालिटीज। कलर की अगर हम बात करें तो रेड कलर। साहस की अगर हम बात करें तो बहुत ज़्यादा दमखम वाले व्यक्ति को रिप्रेजेंट करता है। लेकिन आप the hermit के कार्ड को आप देखो, मैं यहाँ पे कार्ड नहीं दिखा रही हूँ, आप नौ नंबर के कार्ड हर्मिट के कार्ड को देखना। हर्मिट का कार्ड बिल्कुल ही डल फेडेड है। वो कार्ड वहाँ पे क्या कह रहा है? यानी वहाँ पे उस व्यक्ति के अंदर नॉलेज तो है, विजडम तो है, सारी चीजें हैं, लेकिन वो कैसी है? दबी हुई है, डिप्रेस है। उसे क्या करने की ज़रूरत है? बाहर निकालने की ज़रूरत है।
तो आपको इस तरीके से एक-एक बारीकियों पे आपको ध्यान देना है। उसके बाद आप प्रेडिक्शन करेंगे, अपने लिए, अपनों के लिए या किसी और के लिए। अगर आप किसी से प्रोफेशनल, अगर आप बैठे हो प्रोफेशनली, तो भी आप इन बातों का आप ध्यान देंगे। कौन-कौन से एलिमेंट्स के कार्ड के कॉम्बिनेशन बन रहे हैं, ये आपको देखना है। कार्ड के डायरेक्शन क्या कह रहे हैं। कोई ज़रूरी नहीं है, जब हम टैरो में जब हम कार्ड को स्प्रेड करते हैं तो हम लेफ्ट से राइट की तरफ चलते हैं। हम यहाँ पे पास्ट, प्रेजेंट, फ्यूचर हम देखते हैं या प्रेजेंट डिज़ायर एंड हम ओवरऑल देखते हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम ऑलवेज लेफ्ट से राइट की तरफ जाएंगे। सामने वाला जो हमसे सवाल कह रहा है, उस सवाल के जवाब में हमें सीक्वेंस में देखना है कार्ड कैसे आए हैं। तो हम राइट से लेफ्ट भी हम जा सकते हैं, हम मिडिल से लेफ्ट, मिडिल से राइट भी हम आ सकते हैं। हमारा कहने का मतलब ये है कि आप बहुत बारीकी के साथ में सारी चीज़ों को देखना है। जब हम ज्योतिषी में भी हम कुंडली एनालिसिस करते हैं तो ऐसा नहीं है कि केवल किसी के हम लग्न को देख के पूरी तरीके से सारी बातों को हम बताते हैं। वहाँ भी हमें देखना होता है कि कौन-कौन से ग्रहों की कॉम्बिनेशन बन रही है, कौन से शुभ ग्रह बैठे हैं, अशुभ ग्रह बैठे हैं, उसके बाद प्रेडिक्शन की जाती है। उसी प्रकार टैरो में भी है। किसी ने मेरे से सवाल किया, बहुत ही मज़ेदार सवाल, कि क्या मैडम मैं आपसे मैं Tarot card रीडिंग सीख लूं तो क्या आप मुझे as a tarot card reader कहीं जॉब लगवा दोगे? क्या ऐसा होता है कि मैं Tarot card आपको सिखा दूं, मैं आपको जॉब लगवा दूं? बहुत बड़े-बड़े इंस्टीट्यूट हैं जहां पे लोग पढ़ाई करते हैं, पढ़ने से पहले ही उनको कहते हैं कि मैं पढ़ाई कर लूँगी, आप मेरी जॉब लगा दोगे। नहीं, पहले आप पेशेंस के साथ, पॉजिटिविटी के साथ आप सीखो, आप टैरो एक्सपर्ट बन जाओगे, प्रोफेशनल बन जाओगे, मैं इस बात की गारंटी देती हूँ। उसके लिए आपको सीखना पड़ेगा। बेसिक से आप धीरे-धीरे एडवांस की तरफ चलेंगे, ना कि हम सीधा हम एकदम टारगेट कर ले कि मैं पंद्रह दिन, एक महीने, डेढ़ महीने में Tarot card रीडिंग सीख लूँगी और अगले एक महीने के बाद में मैं एकदम एक्सपर्ट बन गई, लोगों को मैं सलाह देने लगे, लोगों को मैं भविष्य के बारे में बताने लग जाऊंगी। ऐसा नहीं होता है। और ऐसी ऐसी गलतियां ही आप सबको होती हैं और परेशानियां आती हैं। तो आप इन परेशानियों को इतनी बड़ी परेशानी ना समझें, आप पेशेंस के साथ सीखें, अनुमान लगाएं, आप अपने इंट्यूटिव पावर को बढ़ाएं, कार्ड के साथ ज़्यादा से ज़्यादा अपना वक्त बिताएं, एक एक कार्ड को आप बहुत बारीकी के साथ देखें, समझें, जानें कार्ड की सिंबोलॉजी क्या कह रही है। एक ही बार में आप कार्ड को स्प्रेड नहीं करें। अगर आप सीख भी चुके हैं, मैं उन लोगों को भी कह रही हूँ, आप एक ही बार आपने ट्रेनिंग कंप्लीट भी कर ली है तो आप एक साथ कार्ड को स्प्रेड करके three card, five card, seven card, आप सेल्टिक क्रॉस कर ले, रिलेशनशिप हीलिंग कर ले, डेप्थ Tarot Reading देखने लग जाएं, ऐसा नहीं। आप डेली पहले एक एक कार्ड देखना शुरू करें, तब आप आगे की तरफ बढ़ें, धीरे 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 आप बढ़ें। तो मैं गारंटी के साथ कहती हूँ कि आप टैरो एक्सपर्ट बन जाएंगे। बिल्कुल कोई आपको रोक नहीं सकता है। आप टैरो सीख करके अर्न भी कर सकते हैं, अच्छे सजेशन लोगों को दे सकते हैं, अपने लिए आप सजेशन ले सकते हैं। क्योंकि Tarot card से मैं ये भी बताई हूँ कि यहाँ हम अपने ये Tarot card हमारे पर्सनालिटी के डेवलपमेंट में भी बहुत कारगर है, क्योंकि हर कार्ड जो है अपने आप में एक बहुत सारे रहस्यों को छिपाए हुए है। मैं उम्मीद करती हूँ कि आज आप इस तरह की बहुत सारी बातों को आप समझ गए होंगे, तो आप आगे से ऐसी गलती नहीं करेंगे। बारीकी से चलें, जिन लोग सीखना चाहते हैं वो सीखें, टैरो एक्सपर्ट बने, प्रोफेशनल बने, लर्न करें और आप अर्न भी कर सकते हैं बिल्कुल गारंटी के साथ में। तो चलिए आज मैं आपको दो स्प्रेड भी मैं बताती हूँ कि आप कार्ड को कैसे पढ़ेंगे, क्योंकि आप हड़बड़ाहट में, जल्दबाजी में कोई काम ना करें। आप जल्दबाजी में करेंगे, आप एक्सपर्ट हो नहीं पाएंगे, खुद को आपको अपने आप पे कॉन्फिडेंस नहीं आ पाएगा। तो आपको कॉन्फिडेंस लाने के लिए क्या है, पेशेंस के साथ धीरे-धीरे आप कार्ड को जानें, समझें, सिंबोलॉजी को समझें, उसके एलिमेंट्स को जानें, ग्रहों को आप जानें, बारह राशियों को आप जानें, ग्रह के डायरेक्शन क्या कहते हैं। जैसे किसी ने मेरे से सवाल किया कि मैडम आप ग्रह के डायरेक्शन कैसे बताते हो। अब एक बात बताओ, मैं उनको क्या बताऊं जिनको यही नहीं पता है कि जो हमारे नौ ग्रह हैं वो नौ ग्रह हर ग्रह के अपने अपने डायरेक्शन हैं।
हमारी जो बारह राशियाँ हैं वही नौ ग्रह में बटे हुए हैं। हर राशि के अपने एक एक स्वामी हैं। तो अगर आप Tarot cards सीख रहे हैं या आपको इंटरेस्ट है तो आप बिल्कुल शुरुआत से चलें, आप सीख जाएंगे। आप समय दें, आप सीखें। ऐसा बिल्कुल भी नहीं हुआ है कि आप छोटे-छोटे क्लिपिंग देख करके आप एक्सपर्ट हो जाएंगे। एक्सपर्ट होने के लिए हमें समय देने की ज़रूरत है, हमें किसी के गाइडेंस की ज़रूरत है, तभी आप एक्सपर्ट बन पाएंगे। चलिए मैं कुछ और बारीकियों को यहाँ मैं आपको मैं बताती हूँ। अब आप देखें यहाँ पे ये कार्ड आया है। अब ये कार्ड क्या है? पेंटिकल्स का कार्ड है। आप इस कार्ड को ध्यान से देखें, टेन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। सबसे पहले हम इस कार्ड को देखें तो हम देखेंगे, कार्ड के नंबर को देखें तो दस नंबर का कार्ड है। दस यानी एक, यानी ये सन को रिप्रेजेंट कर रहा है। सन के बारे में आप सब जानते हैं, नहीं जानते हैं तो आप नौ ग्रहों को जानें बहुत अच्छे तरीके से, उनकी क्वालिटीज़ को जानें। फिर हम देखते हैं ये कौन से एलिमेंट्स का कार्ड है। अर्थ एलिमेंट का कार्ड है। अर्थ, अर्थ मतलब पृथ्वी तत्व का कार्ड है। सॉलिड, स्टेबल। हम यहाँ से कौन-कौन सी चीज़ों को हम देखते हैं? फाइनेंस को, प्रॉपर्टी को, मेटलिज्म को, सारी चीज़ों को हम देखते हैं। उसके बाद हम आते हैं कार्ड के ओवरऑल सिंबोलॉजी पे। आप इस कार्ड की सिंबोलॉजी को देखो, दस के दस पेंटिकल्स जो हैं वो चारों तरफ फैले हुए हैं। हम नीचे की तरफ देखेंगे तो यहाँ पर हमें चार जनरेशन दिख रहा है। एक बहुत बूढ़े हैं, थोड़े उससे और कम और कम, छोटा बच्चा, दो यहाँ पे वाइट कलर का डॉग है। आप यहाँ पे देखें ग्रेप्स के बाग के बीच में बैठे हुए हैं लोग। तो अगर हम ग्रेप्स के बाग को देखें तो हम कह सकते हैं कि जो यहाँ पर लोग हैं, अगर हम फैमिली की बात करें तो ये फैमिली कैसी है? रस से भरा हुआ इनका जीवन है। शांति, सौहार्द, मिठास, एक रास्ता, सारी चीज़ों को हम देख सकते हैं यहाँ पर। तो आप इस तरीके से बिल्कुल बारीकी के साथ कि एक-एक सिंबोलॉजी क्या कह रही है। एक बार में आपको समझ नहीं आता है तो आप इस कार्ड को लेकर के कई बार देखने का आप प्रयास करें, समझने का प्रयास करें, तभी आप जान पाएंगे, समझ पाएंगे। तो आपको इस तरीके से जानने की, समझने की ज़रूरत है। हड़बड़ाए नहीं।
पेशेंस के साथ आप चलें और एक एक कार्ड के साथ अपना वक्त आप बिताएं तो आप एक्सपर्ट बन जाएंगे, बिल्कुल ही बन जाएंगे। साथ ही मैं कई बार आप सबको कह चुकी हूँ कि जो लोग भी टैरो एक्सपर्ट बनना चाहते हैं, आप इसे अपना व्यवसाय बनाना चाहते हैं, तो आप जुड़े मेरे साथ, आप टैरो एक्सपर्ट बन जाएंगे, आप सीख करके अर्न भी करने लग जाएंगे। मैं उम्मीद करती हूँ कि आज आप सब बहुत सारी छोटी-छोटी बातों को समझ गए होंगे और इसी तरीके से आप चलेंगे और आप टैरो एक्सपर्ट भी आप बनेंगे। और जो लोग भी टैरो एक्सपर्ट बनना चाहते हैं, प्रोफेशनल होना चाहते हैं, वो लोग घर बैठे लाइव क्लास ज्वाइन करके आप टैरो एक्सपर्ट बने, सीखें और आप अर्न करें। इसके साथ ही अब मैं विदा लेती हूँ, मिलती हूँ इससे आगे एक नई जानकारी के साथ में। तब तक आप मेरे वीडियो को देखें, लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब अवश्य कर लें, जिससे आपको इस तरह की जानकारी आपको मिलती रहे। नमस्कार, धन्यवाद।